हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का Easy Bankers चैनल पे। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे जो भी students Bihar post matric scholarship form का वेट कर रहे हैं सेशन 2022 से 23 के लिए, और बहुत सारे स्टूडेंट कमेंट किए हैं कि सर 2022 से 23 सेशन का अप्लाई कब से होगा, उसके रिगार्डिंग हम एक नोटिस देखेंगे। उसमें क्लियर मेंशन किया गया है कि कब से आपका ऑनलाइन फॉर्म जो है स्टार्ट हो जाएगा सेशन 2022 से 23 के लिए। जो भी स्टूडेंट्स का अभी भी पेमेंट क्लियर नहीं हुआ है या पेमेंट अंडर प्रोसेस है, जो भी स्टूडेंट का पेमेंट अंडर प्रोसेस है उनका पेमेंट जो है हंड्रेड परसेंट क्लियर हो जाएगा जल्द से जल्द। लेकिन जो भी स्टूडेंट का अभी तक वेरिफिकेशन में ही फंसा हुआ है, किन्हीं का डिस्ट्रिक्ट लेवल, किसी का डिस्ट्रिक्ट चेकर, तो उनको अभी बहुत टाइम लग सकता है क्योंकि न्यू सेशन का आपका फॉर्म फिलअप होने लगेगा तो उसका वेरिफिकेशन जो है ऑटोमेटिक स्लो हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग स्टार्ट करते हैं वीडियो। यहाँ पे हम लोग बिहार पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप के ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुके हैं। यहाँ पे आने के लिए आपको गूगल पे सर्च करना पड़ेगा P M S online dot B I H dot N I C dot in, तब आप बिहार पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप के ऑफिशियल वेबसाइट पे आते हैं। ठीक है, और जो स्टूडेंट कमेंट कर रहे थे कि सर 2018 से 19 का पेमेंट नहीं आया है, तो वह सारे स्टूडेंट के लिए जो है बिहार पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप का ऑफिशियल वेबसाइट से आपका ऑनलाइन स्टार्ट हो चुका है। यहाँ पे आप देखें तो post matric scholarship 2018 to 19 applied earlier on NSP but payment not received. जो स्टूडेंट 18 से 19 सेशन का नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल पर अप्लाई किए थे लेकिन उनको पेमेंट रिसीव नहीं हुआ है, तो वह सारे स्टूडेंट जो है Bihar post matric scholarship apply कर सकते हैं सेशन 2028 से 19 वाले। ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि सेशन 2022 से 23 का आपका अप्लाई कब होगा। इस पे चेक करने के लिए आपको यहाँ पे जो है बिहार के एजुकेशनल डिपार्टमेंट के ऑफिशियल वेबसाइट पे आए हैं। यहाँ पे आने के लिए आपको गूगल पे सर्च करना पड़ेगा state dot Bihar dot G O V dot in, तब आप बिहार गवर्नमेंट के एजुकेशनल डिपार्टमेंट के ऑफिशियल वेबसाइट पे आते हैं। यहाँ पे एक नोटिस जारी किया गया था 30 अगस्त 2022 को, जिसमें एक मेंशन किया गया था कि आपका कब से ऑनलाइन फॉर्म जो है वह स्टार्ट होगा। तो हम लोग उस पर क्लिक करते हैं। जैसे आप यहाँ पे क्लिक कीजिएगा तो आपको एक लेटर ओपन हो जाएगा। सो आप यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको बिहार सरकार शिक्षा विभाग के तरफ से एक लेटर जारी किया गया है। यहाँ पे हम लोग आपको दिखा देते हैं कि आपको कब से जो आपका ऑनलाइन स्टार्ट होगा। यहाँ पे आप देखिए तो PMS पोर्टल पर वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए दिनांक 10 सितंबर 2022 से दिनांक 9 अक्टूबर 2022 तक ऑनलाइन आवेदन प्राप्त करने से संबंधित विज्ञापन प्रकाशित करने हेतु पिछड़ा वर्ग एवं अति पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग, बिहार तथा अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति, जो भी S C S T student है B C E B C category student है, बिहार से संचिका के माध्यम से सहमति प्राप्त करने का निर्णय लिया गया है। इसमें बतलाया गया है, जो मीटिंग हुआ था इसमें निर्णय लिया गया है कि जितने भी डिपार्टमेंट है, बीसी कैटेगरी का, ईबीसी कैटेगरी का, एससी का, एसटी का, वह सारे डिपार्टमेंट के कल्याण विभाग का मीटिंग हुआ था, जिसमें यह निर्णय लिया गया है कि आपका 10 सितंबर 2022 से जो आपका ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट हो जाएगा और आपका 9 अक्टूबर 2022 तक जो आपका लास्ट डेट रखा गया है। यह आपका लेटर जारी किया गया है। जैसे ही ऑफिशियल वेबसाइट पे आपका अपडेट आता है तो हम लोग अपडेट कर देंगे। इसके लिए आपको कोई दिक्कत लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको बिहार पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप से रिलेटेड इसके अलावा भी कोई डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you for watching.